हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हमारे पास आ चुका है OnePlus Nord CE 3, जो कि OnePlus का लेटेस्ट स्मार्टफोन है और 25,000 के अंदर ये एक बहुत ही अच्छा फोन है। आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं इस फोन के टॉप 40 features की। ये फोन features के साथ भरा हुआ है और अगर आप ये फोन में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन से features इस फोन के ज्यादा अच्छे लगे। चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहला फीचर मैं आपको बताता हूं ओ इमोजीज का। अगर आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले यूज करते हैं, मतलब कि सेटिंग्स में वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर अगर आप एओडी को एनेबल रखते हैं तो यहाँ पर आपको ओ इमोजीज एनेबल करने का ऑप्शन मिलता है। ये बहुत ही खूबसूरत एओडीज हैं, आपको डिफरेंट डिफरेंट फेसेस दिए गए हैं, आप और कैरेक्टर्स क्रिएट कर सकते हैं और इस तरीके की एओडीज जो है वो आप अपनी लॉक स्क्रीन के ऊपर सेटअप कर सकते हैं। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर वैसे आपको कुछ और भी अच्छे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर बिट इमोजीज का ऑप्शन भी दिया गया है, जिसके अंदर अगेन आप अपने इमोजीज क्रिएट कर सकते हैं और कैनवस का ऑप्शन भी आपको दिया गया है अगर आप अपनी किसी फोटो को एओडी, लॉक स्क्रीन और होम स्क्रीन के ऊपर इस तरीके से सेटअप करना चाहते हैं। उसी के साथ एओडी के अंदर यहाँ पर आपको कंटेक्सचुअल इन्फो एनेबल करने का भी ऑप्शन दिया गया है। अगर आप कोई म्यूजिक प्ले कर रहे हैं या फिर आपने कुछ ऑर्डर किया है स्विगी या जोमेटो से, उसका इंफॉर्मेशन भी आप लाइव अपनी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के ऊपर देख सकते हैं। यहाँ पर वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर ही इस फोन में आपको एज लाइटिंग का फीचर भी दिया गया है। जब भी कोई नोटिफिकेशन आता है तो इस तरीके का एक लाइटिंग इफेक्ट आपको देखने के लिए मिलता है और यहाँ से इसका कलर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और क्योंकि इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी है तो यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट एनिमेशन भी चेंज करने का ऑप्शन मिल जाएगा। अगेन काफी सारे डिफरेंट ऑप्शंस यहाँ पर आपको दिए गए हैं, जो भी आपको अच्छा लगे वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। वैसे इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर अगर आप यूज करते हैं तो एक बहुत अच्छा शॉर्टकट इस फोन में आपको मिल जाता है। Special features के अंदर आपको मिल जाएगा क्विक लॉन्च के नाम से। इसको एनेबल करके आपको यहाँ पर 5 शॉर्टकट्स को ऐड कर देना है। उसके बाद जब भी आप फिंगरप्रिंट सेंसर को यूज करके फोन को अनलॉक करेंगे तो इसको होल्ड करके रखिए और ये सारे शॉर्टकट्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। जो भी ऐप या शॉर्टकट को आपको ओपन करना है उसके ऊपर इस तरीके से ड्रैग कर दीजिए और वो ऐप या शॉर्टकट आप डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं। इस फोन के एक सबसे यूनिक फीचर की बात करूं तो सेटिंग्स में एडिशनल सेटिंग्स के अंदर जेस्चर्स के अंदर आपको एयर जेस्चर्स का ऑप्शन मिल जाता है, जिसकी मदद से आप कॉल्स को आंसर या म्यूट कर सकते हैं बिना अपने फोन को टच किए, सिर्फ जेस्चर्स की मदद से। जैसे कि अभी कॉल आ रहा है, इसको म्यूट करने के लिए मैं अपने हाथ को इस तरीके से सामने लेके आऊंगा और कॉल जो है वो म्यूट हो जाएगा। ऐसे ही अगर आपको कॉल को पिक करना है तो इस तरीके से हाथ को सामने लेके आइए, हाथ को खोल दीजिए और आपका कॉल जो है वो आंसर हो जाएगा। इस फोन में आपको smart side bar by default enable करके दिया गया है, तो इसमें कुछ शॉर्टकट्स आप प्लेस कर सकते हैं। लेकिन इसका सबसे बढ़िया यूज केस जो है वो है बैकग्राउंड स्ट्रीम के फीचर के लिए। अगर आप यूट्यूब या किसी भी एप्लीकेशन में कोई वीडियो प्ले कर रहे हैं उस टाइम अगर आप इस साइड बार में देखेंगे तो आपको एक नया ऑप्शन बैकग्राउंड स्ट्रीम का देखने के लिए मिलेगा। इस फीचर को यूज करके आप किसी भी वीडियो को बैकग्राउंड में प्ले कर सकते हैं। अगर आप सिर्फ म्यूजिक सुनना चाहते हैं, नॉर्मली यूट्यूब प्रीमियम जैसा एक फीचर है जो कि पेड होता है, यहाँ पर आप फ्री में यूज कर सकते हैं। इस फोन में आपको फ्लोटिंग विंडोज का सपोर्ट भी मिल जाता है। कोई भी ऐप को ओपन करके अगर आप रिसेंट्स में जाते हैं तो यहाँ पर थ्री डॉट्स पर टैप कीजिए, यहाँ पर आपको फ्लोटिंग विंडोज का ऑप्शन मिल जाएगा। इसके ऊपर अगर आप टैप करेंगे तो इस तरीके से इस विंडो को आप यूज कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसको इस तरीके से रिसाइज कर सकते हैं या फिर इसको उठा के अगर आप साइड में रख देंगे तो ये छोटे से आइकन में भी इस तरीके से कन्वर्ट हो जाता है। ये फ्लेक्सिबल विंडोज को यूज करके दोस्तों आप फाइल्स को ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं व्हाट्सएप यूज कर रहा हूं, मुझे कुछ फोटोज को किसी के साथ शेयर करना है तो मैं गैलरी को इस तरीके से फ्लोटिंग विंडो में ओपन कर सकता हूं। उसके बाद इसमें से अगर मैं कुछ फोटोज को सेलेक्ट करूंगा, उसको होल्ड करके रखूंगा, तो उसको मैं यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पर व्हाट्सएप पर शेयर कर पाऊंगा। होम स्क्रीन के ऊपर आइकन्स को कस्टमाइज करने के लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन इस फोन में मिल जाता है। लॉन्ग टैप करके अगर आप आइकन्स में जाते हैं, यहाँ पर कस्टम के अंदर आपको एडोप्ट सिस्टम कलर का एक ऑप्शन मिलता है। इसको आप एनेबल करके अप्लाई कर दीजिए। आपका जो सिस्टम कलर होता है दोस्तों वो आइकन्स के ऊपर इस तरीके से अप्लाई हो जाता है और एक्चुअली में ये आइकन्स जो हैं वो बहुत ही सुंदर दिखते हैं। हालांकि कुछ ऐप्स इसको सपोर्ट नहीं करती हैं, लेकिन अगर आपको होम स्क्रीन को सुंदर बनाना है तो इसको जरूर से आप यूज कर सकते हैं। वैसे होम स्क्रीन को सुंदर और ज्यादा यूजफुल बनाने के लिए एक और बहुत अच्छा ऑप्शन आपको फोल्डर्स के लिए दिया गया है। फोल्डर के ऊपर अगर आप लॉन्ग टैप करते हैं तो आपको एनलार्ज फोल्डर्स का ऑप्शन मिल जाता है। इसको एनेबल करके दोस्तों आप बहुत कम जगह में बहुत सारे ऐप्स देख पाते हैं और किसी भी ऐप को अगर आपको ओपन करना है तो डायरेक्टली उसके ऊपर टैप कीजिए, उसको आप ओपन भी कर सकते हैं। तो होम स्क्रीन को ज्यादा अच्छे से आप यूज कर पाते हैं। इसके अंदर अगर और ऐप्स हैं तो इस तरीके से इसमें स्क्रॉल भी कर सकते हैं। वैसे फोन को सुंदर बनाने की बात कर रहे हैं तो एक और चीज बताना चाहूंगा, इस फोन में आपको बहुत ही सुंदर लाइव वॉलपेपर्स भी दिए गए हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे ये जो बाय डिफॉल्ट वॉलपेपर आपको लगा के दिया जाता है वो स्टैटिक होता है, लेकिन वैसा ही एक लाइव वॉलपेपर आपको दिया गया है और इसमें और भी कलर्स हैं। ये एक्चुअली में काफी सुंदर लगता है। आजकल नॉर्मली थोड़े बड़े फोन ही आते हैं दोस्तों। अगर आप एक हाथ से फोन को यूज कर रहे हैं और ऊपर की चीजों को यूज करने में इशू हो रहा है तो होम स्क्रीन के ऊपर अगर आप होम स्क्रीन सेटिंग्स में जाते हैं तो आपको आइकन पुल डाउन जेस्चर का ऑप्शन मिल जाता है, इसको एनेबल कर दीजिए। उसके बाद इस तरीके से अगर आप साइड से स्वाइप करते हैं आपके सारे आइकन्स नीचे आ जाते हैं, जो भी आपको ओपन करना है उसके ऊपर इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप कर दीजिए। वैसे वन हैंडेड यूसेज को और आसान बनाने के लिए आपको वन हैंडेड मोड भी दिया गया है। सेटिंग्स में एडिशनल सेटिंग्स के अंदर ये आपको मिल जाता है। अभी आईफोन के रीचेबिलिटी जैसा फीचर है, अगर आप यहाँ से नीचे स्वाइप करेंगे तो पूरी की पूरी स्क्रीन जो है वो नीचे शिफ्ट हो जाती है और अगेन एक हाथ से फोन यूज करना काफी आसान हो जाता है, तो ये भी आप एनेबल कर सकते हैं। एक और बढ़िया और नया फीचर आपको सेटिंग्स में बैटरी के अंदर बैटरी हेल्थ का दिया गया है। अब आईफोन की तरह ही आप इस फोन में भी अपनी बैटरी हेल्थ चेक कर सकते हैं। बेसिकली मैक्सिमम कैपेसिटी जो है वो बैटरी की कितनी बची है वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कि कब आपको बैटरी रिप्लेस करवाने की जरूरत है। वैसे बैटरी हेल्थ को अच्छा बनाए रखने के लिए एक फीचर आपको यहाँ पर ही दिया गया है, जो कि है ऑप्टिमाइज्ड चार्जिंग का। ये बाय डिफॉल्ट नाइट के ऊपर सेलेक्टेड है, इसको जरूर से आप एनेबल रखिए। अगर आप रात के टाइम फोन को चार्जिंग पर लगाते हैं तो फोन बहुत स्लो चार्ज होता है, जब सुबह आप उठेंगे तब तक आपको फोन फुल चार्ज मिलेगा और इस तरीके से फास्ट चार्ज हमेशा काम नहीं करता और आपकी बैटरी हेल्थ जो है वो ज्यादा अच्छी बनी रहती है। और बाय डिफॉल्ट अगर आप इस फोन में देखेंगे दोस्तों, आपको एक गूगल का डायलर दिया गया है जिसके अंदर अगेन अगर आप कॉल रिकॉर्डिंग करेंगे तो आपको अनाउंसमेंट सुनाई देता है। लेकिन एक अच्छी चीज ये है कि आप इस फोन में प्ले स्टोर से ओ डायलर ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं, वो सपोर्टेड है। कलर ओएस की ये ऐप है, इसको इंस्टॉल कर दीजिए। अगर आप इसको इंस्टॉल करेंगे तो इसको आप डिफॉल्ट डायलर की तरह भी सेटअप कर पाएंगे और इसके अंदर आपको कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिल जाता है दोस्तों। इसमें कोई अनाउंसमेंट भी नहीं होता और इसमें वो जेस्चर्स भी काम करते हैं जिसकी हमने पहले बात की। एक और बढ़िया फीचर जो मुझे इस फोन में लगा दोस्तों, अगर आप क्विक सेटिंग्स में आते हैं तो यहाँ पर आपको मल्टी स्क्रीन कनेक्ट का सपोर्ट दिया गया है। अगर आपके पास और वन प्लस के डिवाइसेस हैं तो आप उनके साथ कनेक्ट कर सकते हैं, आप स्क्रीन मिररिंग यूज कर सकते हैं या फिर कंटेंट सिंक का फीचर यूज कर सकते हैं। जो भी मीडिया इस डिवाइस के ऊपर प्ले कर रहा है, अगर आप टैबलेट यूज करना शुरू करेंगे डायरेक्टली उसके ऊपर प्ले होगा, या फिर कुछ भी इस फोन के ऊपर कॉपी करेंगे तो टैबलेट के ऊपर आप पेस्ट कर पाएंगे। ऐसे ही ऐप रिले का ऑप्शन आपको मिल जाता है और कम्युनिकेशन शेयरिंग भी आप कर सकते हैं। सेटिंग्स में अगर आप जाते हैं तो वाईफाई सेटिंग्स के अंदर, वाईफाई असिस्टेंट के अंदर एक बहुत अच्छा ऑप्शन आपको डुअल चैनल एक्सेलरेशन का दिया गया है। इसकी मदद से आप वाईफाई और मोबाइल डाटा दोनों को एक साथ यूज कर सकते हैं ताकि आपको बेहतर इंटरनेट स्पीड भी मिल जाए और स्टेबल इंटरनेट भी आपको मिल जाए और दोनों चीजें आपकी यूज होती रहें। अगर आप डार्क मोड यूज करते हैं तो डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर डार्क मोड का कस्टमाइजेशन आपको दिया गया है। आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि बैकग्राउंड को कितना ज्यादा डार्क आपको रखना है या फिर ग्रेइश रखना है और डार्क मोड को आइकन्स के ऊपर, वॉलपेपर्स के ऊपर अप्लाई करना है या नहीं, ये भी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। डिस्प्ले सेटिंग्स के अंदर एक ऐसा ऑप्शन जो जरूर से आप एनेबल कीजिए वो है ब्राइट एचडीआर वीडियो मोड का। मुझे लगता है बाय डिफॉल्ट ही एनेबल होना चाहिए। अगर आप कोई भी एचडीआर वीडियोस फोन के ऊपर देखते हैं तो ऑटोमेटिकली स्क्रीन का ब्राइटनेस बढ़ जाता है अगर आप इस फीचर को एनेबल रखते हैं, ताकि आपको ज्यादा बेहतर एक्सपीरियंस मिल पाए एचडीआर वीडियोस का। वैसे वीडियो के साथ साथ ऑडियो का एक्सपीरियंस एनहेंस करने के लिए भी साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर आपको डोल्बी एटमॉस का सपोर्ट दिया गया है। स्पीकर्स के लिए हमेशा एनेबल रहता है। ईयरफोन्स अगर आप कनेक्ट करेंगे तो आप चूज कर पाएंगे कि एनेबल रखना है या डिसेबल रखना है और यहाँ पर बहुत सारे प्रीसेट्स हैं, कस्टमाइजेशन है जो कि आप कर सकते हैं। एक और फीचर जो मुझे इस फोन में बड़ा ही अच्छा लगा दोस्तों, नोटिफिकेशन साउंड के अंदर अगर आप जाते हैं तो आपको डायनामिक नोटिफिकेशंस का ऑप्शन मिल जाता है। इस तरीके के नोटिफिकेशन साउंड्स आप यूज कर सकते हैं। जब भी आपको कोई नोटिफिकेशन आएगा तो कुछ डिफरेंट साउंड आपको देखने के लिए मिलेगा जो कि काफी म्यूजिकल और काफी अच्छा लगता है। सेटिंग्स में नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार के अंदर आपको स्टेटस बार को कस्टमाइज करने का ऑप्शन भी मिल जाता है।
आप बैटरी स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। नॉर्मली ये वर्टिकल है, आप इसको हॉरिजॉन्टल या इस तरीके से सर्कुलर भी बना सकते हैं। उसी के साथ नेटवर्क स्पीड भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। सेटिंग्स में ऐप्स के अंदर अगर आप जाते हैं तो आपको ऐप क्लोनर का ऑप्शन भी दिया गया है, मतलब कि डुअल ऐप्स भी आप यूज कर सकते हैं। हालांकि इसका सपोर्ट बहुत लिमिटेड है, सिर्फ सोशल मीडिया की जो ऐप्स हैं उसमें ही आप इस फीचर को यूज कर सकते हैं। जैसे कि व्हाट्सएप या फेसबुक के दो अकाउंट्स अगर आपको यूज करने हैं उसके लिए ये फीचर आपका काम कर देगा। बाकी आपको ऐप लॉक या हाइड ऐप्स वगैरह यूज करने हैं वो सेटिंग्स में आपको प्राइवेसी के अंदर मिल जाएगा। इसको बस आप सेटअप करके एनेबल कर दीजिए। उसके बाद जिस भी ऐप को आप लॉक करेंगे उस ऐप को ओपन करते टाइम आपको फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट सेंसर या फिर पैटर्न की मदद से अनलॉक उसको पहले करना पड़ेगा। वैसे यहाँ पर ऐप लॉक के साथ ही प्राइवेट सेव का ऑप्शन भी दिया गया है। अगर आप किसी फाइल को पासवर्ड प्रोटेक्ट करना चाहते हैं वो भी आप इस फोन में कर सकते हैं। कोई भी इमेज, वीडियो, ऑडियो, डॉक्यूमेंट, किसी भी तरीके की फाइल है उसको यहाँ से सेलेक्ट कर दीजिए और अगेन वो फाइल को यूज करने के लिए आपको पासवर्ड पहले एंटर करना पड़ेगा, वो जो है वो हाइड हो जाएगी। सेटिंग्स में Special Features के अंदर अगर आप देखेंगे तो आपको जेन स्पेस का फीचर भी मिल जाता है, जो कि OnePlus का एक तरीके का फोकस मोड है। अगर आप कुछ टाइम के लिए फोन को साइड में रखना चाहते हैं, फोन को यूज नहीं करना चाहते तो इसको एनेबल कर दीजिए। इवन बैकग्राउंड्स के साथ आप यहाँ पर कुछ म्यूजिक एनेबल कर सकते हैं, नेचर का म्यूजिक होगा ताकि आपको थोड़ा रिलैक्सेशन फील हो। सेटिंग्स में एडिशनल सेटिंग्स के अंदर आपको असिस्टिव बोल का ऑप्शन भी दिया गया है। अगर आपको शॉर्टकट्स यूज करना अच्छा लगता है तो इसको आप एनेबल कर दीजिए। इसकी मदद से आप नेविगेशन भी कर सकते हैं या फिर टैप मेनू अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर बहुत सारे शॉर्टकट्स भी प्लेस कर सकते हैं। वैसे एडिशनल सेटिंग्स के अंदर और भी बहुत सारे जेस्चर्स का सपोर्ट आपको मिल जाता है, जैसे कि स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स हैं। जब आपका स्क्रीन बंद है तो स्क्रीन के ऊपर कुछ ड्रॉ करके आप कोई एक्शन परफॉर्म कर सकते हैं। आप कैमरा को ओपन कर सकते हैं, टॉर्च को ऑन ऑफ कर सकते हैं, इवन म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं और भी बहुत सारे जेस्चर्स यहाँ पर आपको दिए गए हैं। सेटिंग्स में अबाउट डिवाइस के अंदर अगर आप रैम के अंदर जाते हैं, यहाँ पर आपको वर्चुअल रैम एनेबल करने का ऑप्शन मिल जाता है। बाय डिफॉल्ट इसको एनेबल करके फोर जीबी के ऊपर सेटअप किया गया है। मेरे पास यहाँ पर आठ जीबी रैम वाला वेरिएंट है और इसमें आप मैक्सिमम आठ जीबी रैम को ही एक्सपेंड भी कर सकते हैं। और क्योंकि इस फोन में आपको एक अच्छा प्रोसेसर भी दिया गया है, एक गेमिंग के लिए भी एक अच्छा स्मार्टफोन है, तो आपको यहाँ पर एक गेमिंग मोड और गेमिंग असिस्टेंट मिल जाता है, जिसमें आप इस तरीके से प्रो गेमिंग मोड को एनेबल कर सकते हैं। इवन गेम्स के अंदर यहाँ पर फ्लोटिंग विंडो को ओपन करने का ऑप्शन आपको मिल जाता है और भी काफी सारे ऑप्शन हैं जो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे कि वॉइस चेंजर आप यूज कर सकते हैं या फिर सिस्टम स्टैट्स अगर आपको एनेबल करना है वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। और बता दूं दोस्तों, वैसे तो एक फाइव जी स्मार्टफोन है, फाइव जी बहुत अच्छे से इस फोन पे काम भी करता है, लेकिन अगर आप इस फोन में फोर जी भी यूज करते हैं तो इसमें आपको four G plus carrier aggregation का सपोर्ट भी बहुत अच्छा दिया गया है। उसी के साथ वाईफाई टेथरिंग का सपोर्ट भी आपको इस फोन में दे रखा है। मतलब कि जब आपका वाईफाई ऑन है, अगर आप हॉटस्पॉट को एनेबल करते हैं तो आपका वाईफाई बंद नहीं होगा। इस हॉटस्पॉट को यूज करके आप अपने वाईफाई को आगे शेयर कर सकते हैं, एक तरीके से अपने फोन को एज ए वाईफाई एक्सटेंडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, कैमरा के कुछ features भी आपको बता देता हूं। सबसे पहले तो आपको बता दूं कि इस फोन में आप पोर्ट्रेट वीडियोस कैप्चर कर सकते हैं, मतलब वीडियोस के अंदर भी आप बैकग्राउंड में बुके मोड को एनेबल कर सकते हैं।
और रियर कैमरा और फ्रंट कैमरा दोनों में ये सपोर्ट करता है। और अगर आप मोड्स के अंदर जाते हैं, इस फोन में आपको डुअल व्यू वीडियो मोड का ऑप्शन भी दे दिया गया है, मतलब कि फ्रंट कैमरा रियर कैमरा दोनों को एक साथ अगर आपको कैप्चर करना है वो भी आप इस फोन में कर सकते हैं। मोर मोड्स में ही आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको स्लो मोशन वीडियोस कैप्चर करने का ऑप्शन भी दिया गया है, सिर्फ रियर कैमरा में आप कर सकते हैं और मैक्सिमम जो है वो आप 240 FPS तक का स्लो मोशन कैप्चर कर पाएंगे। और कोई बहुत सारे मोड्स आपको यहाँ पर इस फोन में देखने के लिए नहीं मिलते हैं, लेकिन एक अच्छी सेटिंग आपको बताना चाहूंगा। आप यहाँ पर शूटिंग मेथड्स में अगर आप जाएंगे तो आप टैप टू कैप्चर और शो पाम एनेबल कर सकते हैं फोटोज को आसानी से कैप्चर करने के लिए। और एक और चीज जो आपको जल्दी फोटोज कैप्चर करने में हेल्प करेगी, सेटिंग्स में आपको क्विक लॉन्च कैमरा का एक ऑप्शन दिया गया है। इसको अगर आप एनेबल करते हैं तो आप किसी भी स्क्रीन पर हैं, जस्ट वॉल्यूम डाउन की को दो बार इस तरीके से प्रेस कीजिए और आपका कैमरा जो है वो डायरेक्टली ओपन हो जाता है किसी भी स्क्रीन से। चलिए दोस्तों, अभी के लिए इस वीडियो में यही था। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।